रिमोट एडमिनिस्ट्रेशन टूल, शॉर्ट में बोले तो रैट, ये ऐसे सॉफ्टवेयर या टूल होते हैं जिनकी मदद से किसी डिवाइस या नेटवर्क को रिमोटली मैनेज या कंट्रोल किया जा सकता है। वैसे तो इसका यूज़ एडमिनिस्ट्रेटिव टास्क में किया जाता है किसी सिस्टम या डिवाइस को रिमोटली मैनेज या ट्रबल शूट करने के लिए, पर इसका यूज़ हैकर्स या लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज भी करती हैं किसी डिवाइस को स्पाई करने के लिए, उसको मॉनिटर करने के लिए या फिर अनऑथराइज एक्सेस के लिए, जैसे कि उसकी personal files, photos, videos, call log, SMS या जीपीएस आदि को कैप्चर करने के लिए। जैसे कि आज के वीडियो में मैं आपको ऐसी एक फ्री रैट टूल के बारे में बताऊंगा जो कि Android के लिए बनाया गया है और ये सारे काम बड़ी आसानी से कर पाएगा। तो बिना समय गवाए आइए स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनिल और आप सभी देख रहे हैं TechChip YouTube चैनल। तो आज हम जिस टूल के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है अहमित। ये एक open source Android remote administration tool है जिसकी मदद से किसी टारगेट Android डिवाइस को मॉनिटर किया जा सकता है, जैसे कि उसके एग्जैक्ट जीपीएस लोकेशन कहाँ पर है, उसके call log, SMS, contact list को देखा जा सकता है या उसके हार्डवेयर डिवाइस का भी प्रयोग किया जा सकता है, जैसे कि उसके माइक्रोफोन से ऑडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं या उसके कैमरे से फोटो वीडियो आदि को कैप्चर कर सकते हैं। ये सारे काम ये टूल बड़ी आसानी से कर पाएगा। इसके अलावा ये अपने पेलोड को किसी ओरिजिनल एपीके फाइल के अंदर बाइंड भी कर सकता है। ये फंक्शनलिटी भी इसके अंदर मौजूद है। जैसे कि मैं आपको इसके कुछ डेमो दिखाता हूँ कि ये टूल किस तरह से वर्क करेगा। पर वीडियो शुरू करने से पहले आप एक बात जरूर ध्यान में रखिएगा कि ये वीडियो केवल एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही है। इस तरह के टूल्स का गलत यूज़ बिल्कुल भी ना करें। तो आप इस टूल को विंडोज़ या लिनक्स पर प्रयोग कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैं Kali Linux का प्रयोग कर रहा हूँ और मेरे पास kali का लेटेस्ट वर्जन इंस्टॉल्ड है 2022.4। तो मैं इसी पर इस टूल का प्रयोग करूँगा। तो इस टूल का प्रयोग करने के लिए आपके सिस्टम पर इसके लिए कुछ ज़रूरी पैकेजेस भी इंस्टॉल होने चाहिए, तभी ये टूल वर्क कर पाएगा। वैसे तो इनमें से कई सारे पैकेजेस आपको kali पर प्री इंस्टॉल ही मिल जाते हैं, जैसे कि जावा या पाइथन आदि। इसके अलावा आपको यहाँ पर N P M, node J S, जेपलाइन आदि को भी इंस्टॉल करना होगा ताकि ये टूल सही तरह से वर्क कर सके। बाकी और जो ज़रूरी लाइब्रेरीज हैं वो N P M automatically install कर देगा जब आप इसको स्टार्ट करेंगे। मैं यहाँ पर जावा का डिफ़ॉल्ट वर्जन ही यूज़ कर रहा हूँ जो कि kali के अंदर मुझे प्री इंस्टॉल ही मिला है। आप इसका वर्जन यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरे पास जावा का कौन सा वर्जन इंस्टॉल्ड है। तो इन सब के बाद आप यहाँ पर इस टूल को रन करा सकते हैं। तो इसके लिए आप अपने ब्राउज़र पर इसका गिटहब का पेज ओपन कर लीजिए। आपको यहाँ पर इसके कमांड्स मिल जाएंगे कि आप इसको कैसे रन करा सकते हैं। पहले आपको इसकी रिपोजिटरी को क्लोन कराना होगा, उसके बाद आपको उसके सर्वर फोल्डर के अंदर जाना है और फिर वहाँ पर कमांड लगाना है एन पी एम स्टार्ट। तो ये टूल स्टार्ट हो जाएगा। पहले ये कुछ ज़रूरी पैकेज को इंस्टॉल करेगा, फिर ये ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाएगा। या आपको इसके यहाँ पर बाइनरीज भी मिल जाएंगी जिसको कि आप विंडोज़ या लिनक्स पर डाउनलोड करके रन करा सकते हैं। आपको यहाँ पर लिनक्स और विंडोज़ के लिए इसकी 64 बिट और 32 बिट की बाइनरीज मिल जाएगी।
तो मैंने इस टूल को अपने सिस्टम पर पहले से इंस्टॉल किया हुआ है। मैंने यहाँ पर सभी ज़रूरी पैकेजेस भी इंस्टॉल किए हुए हैं। इसमें मैंने थोड़ा बहुत मॉडिफिकेशन भी किया हुआ है। तो अभी मैंने इस टूल को रन करा दिया है और ये देखिए, ये इसका सिंपल सा इंटरफेस है। आपको यहाँ पर ये दो टैब मिलेंगे। पहला टैब है विक्टम लैब। आपको यहाँ पर सारी डिवाइस के कनेक्शन मिल जाएंगे, जो भी डिवाइस से कनेक्टेड हैं उन सभी की लिस्ट यहाँ पर आ जाएगी। और दूसरा टैब है ए पी के बिल्डर। यहाँ से आप Android के लिए पेलोड को जनरेट कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको पहले आपके सर्वर की आईपी डालनी होगी। इसके बाद हमें पोर्ट नंबर सेट करना होगा कि आप इसको कौन से पोर्ट से कनेक्ट कराना चाहते हैं। वो पोर्ट नंबर यहाँ पर टाइप कर दीजिए। तो मैंने टाइप कर दिया डबल फोर डबल फोर। फिर इसके बाद यहाँ पर परमिशन सेट कीजिए कि आप यहाँ पर कौन कौन सी परमिशन को एक्सेस करना चाहते हैं, वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आप इन सभी फंक्शंस को उस डिवाइस पर रिमोटली एक्सेस कर पाएंगे। तो यहाँ पर मैंने कुछ परमिशन सेट कर दी हैं। इसके बाद आप क्लिक कर दीजिए बिल्ड पर। तो आपने यहाँ पर जो भी परमिशन दी है, जो भी आईपी है, जो भी पोर्ट नंबर सेट किया है, उसके हिसाब से एक एपीके पेलोड जनरेट हो जाएगा। या फिर आप इसकी मदद से पेलोड को किसी दूसरी एपीके फाइल में बाइंड भी करा सकते हैं। तो फिर वो पेलोड उस ओरिजिनल एप्लीकेशन के अंदर बाइंड हो जाएगा। आपको बस यहाँ पर उस एपीके फाइल को सेलेक्ट करना है कि आप इसको कौन सी फाइल के अंदर बाइंड करवाना चाहते हैं। फिर आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा कि पेलोड कब रन होना चाहिए, ऑन बूट पर या एप्लीकेशन के लॉन्च होने पर। वो ऑप्शन आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर इसके बाद क्लिक कीजिए बिल्ड पर। तो ये उस एपीके फाइल को पहले डीकम्पाइल करेगा, फिर ये उसके अंदर उस पेलोड को बाइंड करेगा, फिर ये उसको वापस से कंपाइल करा के साइन कर देगा। उसके बाद यहाँ पर ये मिलिशियस एपीके फाइल रेडी हो जाएगी। फिर उसके बाद आप इस एप्लीकेशन का प्रयोग कर पाएंगे। ये देखिए, ये भी एपीके फाइल को बिल्ड कर रहा है। कई बार यहाँ पर एरर भी आ सकता है, ये डिपेंड करेगा कि आप किस तरह की एप्लीकेशन का प्रयोग कर रहे हैं। खैर, अभी यहाँ पर ये एप्लीकेशन सफलतापूर्वक बिल्ड हो चुकी है। आप यहाँ पर इसका पाथ देख सकते हैं कि ये एपीके फाइल कहाँ पर जनरेट हुई है और किस नाम से जनरेट हुई है। अभी इस एपीके फाइल को रीनेम करके विक्टिम मशीन पर इंस्टॉल करवाया जा सकता है। इसके लिए आपको यूज़ करना होगा सोशल इंजीनियरिंग ट्रिक्स का, जिसकी मदद से इस एप्लीकेशन को टारगेट डिवाइस पर इंस्टॉल करवाया जा सकता है। जैसे कि मैं इस एप्लीकेशन को अपने Android एमुलेटर पर इंस्टॉल कर लेता हूँ। देखते हैं यहाँ पर किस तरह से कनेक्शन बनता है। इसके साथ ही आपको यहाँ पर लिसनर भी स्टार्ट करना होगा। तो जो भी पोर्ट आपने पेलोड में सेट किया था उस पोर्ट पर हमें लिसनर को स्टार्ट करना होगा। तो मैंने इस पोर्ट नंबर पर लिसनर को स्टार्ट कर दिया है। आप कंसोल पर देख सकते हैं कि यहाँ पर लिसनर स्टार्ट हो गया है। तो अभी मैं इस मलिशियस एप्लीकेशन को अपने Android एमुलेटर पर लॉन्च कराता हूँ। देखते हैं यहाँ पर क्या होता है। और ये देखिए दोस्तों, मुझे यहाँ पर कनेक्शन मिल चुका है। आप विक्टिम लैब पर देख सकते हैं यहाँ पर एक डिवाइस कनेक्ट हो चुकी है। आप इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं कि इस डिवाइस का मैन्युफैक्चरर कौन है, कौन सा इसका मॉडल है, कौन सा इसका रिलीज वर्जन है, इस डिवाइस की आईपी क्या है और ये कौन से पोर्ट से कनेक्ट हुआ है। ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर दिख जाएगी। अभी आप ओपन द लैब पर क्लिक करके इस डिवाइस को मॉनिटर कर सकते हैं, उसकी personal file, call log, SMS आदि को एक्सेस कर सकते हैं या उसके हार्डवेयर डिवाइस का भी प्रयोग कर सकते हैं, जैसे कि माइक्रोफोन, कैमरा, जीपीएस आदि। ये देखिए, यहाँ पर इसका फाइल मैनेजर ओपन हो चुका है। अभी मैं इसकी किसी भी फाइल को एक्सेस कर सकता हूँ या आप उसके माइक्रोफोन से ऑडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो जो भी उसके तो जो भी इस डिवाइस के आसपास बातचीत हो रही होगी वो यहाँ पर रिकॉर्ड हो जाएगी।
या मैं उस डिवाइस की एग्जैक्ट जीपीएस लोकेशन भी देख सकता हूँ कि वो डिवाइस अभी कहाँ पर है, उसका पिन पॉइंट मुझे यहाँ पर मिल जाएगा। आप यहाँ पर उसके लेट लॉन्ग देख सकते हैं, ये आपको कंसोल पर दिख जाएंगे। या मैं यहाँ पर उस डिवाइस के कॉन्टैक्ट लिस्ट को देख सकता हूँ कि उस डिवाइस पर कौन कौन से कॉन्टैक्ट सेव हैं, उनका नाम क्या है या नंबर क्या है, वो सब मुझे यहाँ पर दिख जाएगा। या मैं उसका कॉल लॉग भी देख सकता हूँ कि अभी हाल फिलहाल में इस डिवाइस से कहाँ पर कॉल किया गया है या कौन कौन सी कॉल आई हैं, वो पूरा कॉल लॉग यहाँ पर दिख जाएगा। इसके अलावा यहाँ से किसी दूसरे पर्सन को मैसेज भी किया जा सकता है तो ये एसएमएस उसकी डिवाइस से सेंड हो जाएगा। या आप यहाँ पर एसएमएस की लिस्ट भी देख सकते हैं कि उसकी डिवाइस पर कौन कौन से एसएमएस रिसीव हुए हैं, वो कौन से नंबर से आए हैं और वहाँ पर क्या मैसेज आया है, वो पूरा रिकॉर्ड यहाँ पर दिख जाएगा। तो इस टूल की मदद से उस Android डिवाइस को पूरी तरह से मॉनिटर किया जा सकता है कि वहाँ पर कौन सी पर्सनल फाइल सेव हैं, उसके कॉल लॉग, एसएमएस या कॉन्टैक्ट के अलावा उसकी लोकेशन देखी जा सकती है, उसके माइक्रोफोन से ऑडियो को रिकॉर्ड किया जा सकता है या उसके फ्रंट या बैक कैमरे से कोई पिक्चर भी कैप्चर की जा सकती है। तो ये टूल ये सारे काम इजीली कर पाएगा। तो उसको कई तरह से प्रयोग में लिया जा सकता है। ज़रूरी नहीं है कि इसको hacker ही प्रयोग करें, इसको लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज भी प्रयोग कर सकती हैं किसी संदिग्ध व्यक्ति को मॉनिटर करने के लिए। ये सब डिपेंड करता है यूज़ करने वाले के ऊपर कि वो उसका किस तरह से प्रयोग करता है। मैं आपको यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप नहीं बता सकता, फिर भी मैंने आपको यहाँ पर काफ़ी कुछ बता दिया है कि ये टूल किस तरह से वर्क करता है, इसका कैसे प्रयोग किया जा सकता है। तो बताइए दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी? यदि आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करके जरूर जाइएगा। और यदि आप इसी तरह के प्रैक्टिकल वीडियो और भी देखना चाहते हैं तो आप मेरे साइबर ट्यूब डॉट नेट और TechChip dot net website को विजिट कर सकते हैं। आपको वहाँ पर मेरी प्रैक्टिकली काफ़ी सारी वीडियोज़ मिलेंगी, यहाँ से आपको बहुत कुछ जानने को भी मिलेगा। और यदि आप चैनल पर नए आए हैं, आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वो भी बेल आइकन के साथ, ताकि मैं इस चैनल पर कोई भी नई वीडियो पोस्ट करूं तो उस वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत ही मिल जाए और वो वीडियो मिस ना हो पाए। तो अभी के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा, जल्दी ही मुलाकात होगी ऐसी किसी नए वीडियो के अंदर। नमस्कार।